Today we will learn about EVS 1 subject and our topic name is Infectious Diseases And How To Prevent Them. So let's start. Can you tell? Now question number 1 is, when your friends fall while playing and get hurt, does anyone tell you don't go near them, you will also get hurt? इसमें ये बताया गया स्टूडेंट्स कि जैसे कि जब आप लोग प्लेइंग करते हो, जब आप लोग खेलते हो और उसी टाइम आपका फ्रेंड सडनली स्टूडेंट्स अगर वो गिर जाता है और उसे लग जाता है, तो क्या आपको कोई बोलता है क्या उनके पास मत जाओ, आपको भी हर्ट हो जाएगा? तो ऐसा कोई स्टूडेंट्स आपको बोलता है क्या? Now second is, suppose your mother has a headache, do you also get a headache if you go near her? अगर आपकी मम्मी का सर दुख रहा है तो क्या अगर आप उनके पास जाते हो तो क्या स्टूडेंट्स आपका भी सर दुखने लगता है क्या? नहीं। तो देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर पिक्चर में भी बताया गया है कि इस तरह आपकी फ्रेंड को भी लग गया है, तो क्या आप इनके पास नहीं जाते हो? या फिर अगर आपकी मम्मी का सर दुख रहा है और अगर आप मम्मी के पास जाते हो तो आपका भी सर दुखने लगता है क्या? Third question is, when is it that you are told not to go near a sick person, not to use their utensils for eating or drinking, not to use their hankies, towels or clothes? तो देखिए स्टूडेंट्स, जैसे कि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में देखा और हमने सेकंड क्वेश्चन में भी देखा है कि अगर हम लोग उनके पास जाएंगे तो क्या हमें भी बीमारी होगी क्या, हमारा भी सर दुखने लगेगा क्या, या फिर हमारे हैंड और लेग्स में भी लगेगा क्या? नहीं। बट कई बार स्टूडेंट्स ऐसा होता है कि हमारे पेरेंट्स और हमारे हाउस में जो बड़े होते हैं तो वो क्या बोलते हैं कि सिक पर्सन मीन्स जो बीमार इंसान होते हैं तो उनके पास नहीं जाना है, या फिर उनके यूज़ किए हुए यूटेंसिल्स हैं तो उनमें खाना नहीं खाना है, पानी नहीं पीना है, और उनके जो क्लॉथ्स हैं तो उनको भी यूज़ नहीं करना है। ओके, तो ऐसा कब होता है स्टूडेंट्स? तो यही सारी चीज़ें हम इस लेसन में देखने वाले हैं। Okay, infectious diseases, mother's burns और grandpa's backache are not passed on from them to others. तो हम देखेंगे स्टूडेंट्स के इन्फेक्शियस डिसीजेस क्या होते हैं। ओके, तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर खाना बनाते वक्त आपकी मम्मी का हाथ जल जाता है तो अगर हम उनके पास जाते हैं तो क्या हमारा भी हाथ जल जाएगा क्या? नहीं। अगर ग्रैंडपा हैं तो उनको बैकएक है या फिर उनके हैंड और लेग्स दुखते हैं तो क्या अगर हम उनके पास जाकर बैठते हैं तो क्या हमें भी वो तकलीफ़ होती है क्या? नहीं। However, one has to take care to stay away from people who are ill with the flu, influenza, cold, ringworm, scabies, chickenpox. These diseases spread from one person to the other. Such diseases are called infectious diseases. तो जैसे कि स्टूडेंट्स, जिन लोगों को फ्लू होता है, सर्दी खांसी होती है या फिर स्किन की कुछ प्रॉब्लम्स होती है जैसे कि चिकन पॉक्स है, रिंग वॉर्म है, तो फिर उनसे हम लोग क्या करते हैं, दूर ही रहते हैं। क्यों रहते हैं हम लोग दूर? बिकॉज ये ऐसे डिसीज़ेस हैं, ये ऐसी बीमारियां हैं जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में स्प्रेड हो सकती है, फैल सकती है। तो ऐसे जो डिसीज़ेस होते हैं तो उनको इन्फेक्शियस डिसीज़ेस कहा जाता है। Okay, what causes this diseases? तो ये डिसीज़ेस क्यों होते हैं, उनके काउसेस क्या हैं, तो ये हम देखेंगे। Okay, They are caused by microorganisms. Every infectious disease is caused by a specific microorganism or germ. When the germ of a particular disease enter the body and being to grow, the person gets the disease. तो स्टूडेंट्स, जो इन्फेक्शियस डिसीजेस होते हैं तो ये मेनली किस वजह से होते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से। ओके, तो देखिए ये डिसीजेस किस तरीके से होते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से। कोई पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म है या फिर जर्म्स जो होते हैं ये क्या होते हैं? पर्टिकुलर डिसीज़ के जर्म्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स किसी वजह से अगर हमारे बॉडी के अंदर चले जाते हैं और वहाँ पर ग्रो होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिनकी वजह से हमें क्या होता है स्टूडेंट्स, वो डिसीज़ हो जाता है। How is one person's disease passed on to another person? तो देखिए स्टूडेंट्स, जैसे कि हमने देखा कि ये इन्फेक्शियस डिसीज़ है, ओके, ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन को होता है, तो ये कैसे होता है ये हम देखेंगे। When a person has a cold, the germs from his body spread in the air when he coughs or sneezes. When these germs enter other people's body, they can also get the disease, that is, the disease spreads.
तो देखिए स्टूडेंट्स, किसी पर्सन को सर्दी हुई है या फिर उसे खांसी आती है तो वो अगर छींकता है या फिर खांसता है तो तब क्या होगा, कफ और स्नीज़ की वजह से, खांसी और छींकने की वजह से क्या होगा, उसके बॉडी में जो जर्म्स हैं, ओके, वो एयर में स्प्रेड हो जाएंगे, वो हवा में फैल जाएंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, जब हम सांस लेते हैं तो अगर वो एयर हमारे अंदर चली जाएगी या बाकी के लोगों के बॉडी के अंदर चली जाएगी तो उनको भी डिसीज़ हो सकता है। तो उसे ही क्या कहा जाता है कि डिसीज़ स्प्रेड्स होते हैं। अगर किसी पर्सन को बीमारी है, सर्दी खांसी है, तो जब उसे कफ या स्नीजिंग होगी तो उस टाइम जो जर्म्स उसके बॉडी के अंदर हैं तो वो एयर में स्प्रेड हो जाएंगे, वो हवा में फैल जाएंगे। और हम लोग जो ब्रीथिंग करते हैं तो उस टाइम एयर हमारे अंदर चली जाएगी, तो स्टूडेंट्स हम लोगों को डिसीज़ हो सकता है। Typhoid spreads when its germs are passed on by a person ill with typhoid to another person. तो देखिए स्टूडेंट्स, टाइफाइड भी कब होता है, जब टाइफाइड के जो जर्म्स हैं तो वो एक पर्सन से दूसरे पर्सन के लिए पास हो जाएंगे तो दूसरे पर्सन को भी टाइफाइड हो सकता है। Okay, spread of infectious diseases. What are the different ways in, in which infectious diseases spread? तो स्टूडेंट्स, कौन सी वजह होती है जिसके थ्रू ये स्प्रेड होते हैं, तो ये हम देखेंगे। Spread of disease through air. The germs of a disease like influenza are present in the spit or saliva of the person who has the disease. When he coughs or spits, they enter the air with the tiny droplets of a saliva or spit. When other people breathe in that same air, the germs enter their bodies. अगर किसी पर्सन को इन्फ्लुएंज़ा है, फ्लू होता है, तो उसके स्पिट में और सेलिवा, सेलिवा मीन्स जो हमारे माउथ में थूक आता है, ओके, तो उसे सेलिवा कहा जाता है, तो उसमें जर्म्स प्रेजेंट होते हैं। तो ऐसे जो लोग हैं स्टूडेंट्स, जब ये खांसते हैं, थूकते हैं, तो उनके बॉडी के जो जर्म्स हैं तो ये कहाँ पर टीनी ड्रॉपलेट्स के थ्रू फिर ये एयर में स्प्रेड हो जाते हैं, ये हवा में फैल जाते हैं, ओके। और उनके आसपास के जो लोग हैं तो उस एयर में जो ब्रीथिंग कर रहे हैं, सांस ले रहे हैं, तो वो एयर तो उनके बॉडी के अंदर चली जाएगी और उसके साथ-साथ जो जर्म्स एक इल पर्सन मीन्स जो बीमार पर्सन है उसके बॉडी के थ्रू निकलने वाले जो ड्रॉपलेट्स हैं एयर में मिले हुए हैं, ओके, तो वही एयर फिर हमारे बॉडी के अंदर चली जाएगी और जर्म्स भी अंदर चले जाएंगे और वहाँ पर स्टूडेंट्स डिसीज़ हो सकता है। Diseases of the throat and the chest spread through the air, for example a cold and cough, tuberculosis, swine flu, etc. That is why we are told to cover our nose and mouth when we cough or sneeze. तो देखिए स्टूडेंट्स, जो डिसीजेस थ्रोट से रिलेटेड होते हैं या फिर चेस्ट से रिलेटेड होते हैं, ओके, जैसे कि सर्दी और खांसी होती है, ट्यूबरक्लोसिस मीन्स टीबी होता है या फिर स्वाइन फ्लू होता है, ओके, तो ये किसके थ्रू होता है? एयर के थ्रू ये स्प्रेड होता है, जैसे कि आप पिक्चर में भी देख सकते हो। तो देखिए स्टूडेंट्स, इसीलिए कहा जाता है कि जब भी आपको खांसी होती है या फिर छींक आती है तो उस टाइम हमारा हैंकरचीफ या जो भी क्लॉथ हमारे पास है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारे माउथ को कवर कर सकते हैं ताकि जो हमारे जर्म्स हैं तो वो एयर में ना फैलें, वो एयर में ना स्प्रेड हो और दूसरे लोगों को भी प्रॉब्लम ना हो। Okay, it is our responsibility to prevent the pollution of public sources of water. तो देखिए स्टूडेंट्स, ये पिक्चर में आपको दिख रहा है कि यहाँ पर कुछ लेडीज़ हैं तो वो कपड़े धो रही हैं, ओके, और बफेलो को नहलाया जा रहा है और लोग पानी भी भर रहे हैं। Spread of disease through water. Can you tell what different activities are going on in the above picture? जैसे कि स्टूडेंट्स, अभी हमने पिक्चर में देखा कि कौन-कौन से काम हो रहे हैं और कौन सी एक्टिविटीज़ हो रही हैं। Okay, the germs of diseases of the intestines like typhoid, cholera, diarrhoea as also of jaundice are present in the faeces of the affected person. If the faeces get mixed with water, the germs in it also enter the water. If another person drinks water which has been contaminated by these germs, they enter his intestines too, and that person can get the disease. To prevent the spread of disease in this manner, it is best to avoid washing clothes and bathing in the water sources or defecating on the banks of the water, etc. तो देखिए स्टूडेंट्स, जो इंटेस्टिन्स जो डिसीजेस होती हैं जैसे कि टाइफाइड है, कॉलरा, डायरिया, जॉन्डिस मीन्स जिसे पीलिया कहा जाता है, तो स्टूडेंट्स जिनको ये डिसीजेस होता है तो इनके फैक्सिस में भी जर्म्स प्रेजेंट होते हैं और जिनको ये सारी बीमारियां होती हैं तो इनके फैक्सिस में भी इस तरह के जर्म्स दिखाई देते हैं। ओके, अगर उनके फैक्सिस किसी कारण पानी में अगर मिल जाते हैं तो वो जर्म्स स्टूडेंट्स कहाँ पर मिल जाएंगे? पूरे पानी में, पूरे वाटर में। ओके।
और मिक्स भी हो जाएंगे। तो देखिए अगर किसी पर्सन के फैक्सेस में अगर जर्म्स हैं, इंटेस्टाइन्स रिलेटेड जो भी टाइफाइड, कॉलरा हमने देखा, तो उसके अगर जर्म्स हैं तो ये अगर पानी में मिक्स होते हैं और जो अगर वो पानी पीता है तो उसके इंटेस्टाइन में जर्म्स भी चले जाएंगे और उस पर्सन को भी वो डिसीज़ हो सकता है। तो देखिए इस तरीके के अगर डिसीज़ स्प्रेड होते हैं तो उनको अगर हमें प्रिवेंट करना है, अगर उनसे बचना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं। जैसे कि आपने पिक्चर में भी स्टूडेंट्स देखा है कि ये लोग क्या कर रहे हैं, पानी भर रहे हैं, क्लॉथ धो रहे हैं, ओके, सब चीज़ें कर रहे हैं। तो इसी तरीके की चीज़ें अगर हम नहीं करने देते हैं पानी के यहाँ पर, तो हम लोग स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। Okay, spread of disease through food, can you tell what do you see in the picture below. अभी स्टूडेंट्स हम लोग देखेंगे कि फूड के थ्रू किस तरह डिसीज़ स्प्रेड होगा। ओके, देखिए स्टूडेंट्स आपको पिक्चर में दिख रहा है ना कि ये लोग किस तरह से खाना खा रहे हैं। ओके, और स्टूडेंट्स आपको पिक्चर में देखो माउस भी दिख रहा है, तो इसके थ्रू क्या होगा, खाना जो है तो वो ख़राब हो जाएगा। Okay, You may have heard of a number of people getting gastro or diarrhea after eating contaminated food at a function. Diseases spread through food also. This is also called food poisoning. तो स्टूडेंट्स आपने भी कई बार सुना होगा कहीं पर फंक्शन होते हैं, ओके, फिर कोई फेस्टिवल में सब लोग एक साथ स्टूडेंट्स आकर खाना खाते हैं और अगर वहाँ पर कॉन्टेमिनेटेड फूड है, फूड ख़राब हुआ है और सब लोग एक साथ में खा रहे हैं तो उन लोगों को स्टूडेंट्स गैस्ट्रो और डायरिया भी हो सकता है। ओके, और इसे ही फूड पॉइजनिंग कहा जाता है। ओके, अगर स्टूडेंट्स फूड स्पॉइल हुआ है, ख़राब हुआ है, ओके, और हम लोग खाते हैं तो फिर क्या होता है, फूड पॉइजनिंग होता है। ओके, आई होप स्टूडेंट्स के आपको ये लेसन समझ में आया होगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Good bye.